जैसा कि आप सबको मालूम है कि हम इन दिनों बाइबल में से प्रकाशित वाकिय की पुस्तक से अध्यन कर रहे हैं जो बाइबल की अंतिम पुस्तक है वित्रो आज हम अपने अध्यन में आगे बढ़ते हुए प्रकाशित वाकिय की पुस्तक बीस अध्याय से अध्यन को जारी रखेंगे इसमें हम देखेंगे कि शैतान एक हजार वर्ष के लिए बांधा गया अध्याय बीस के आरंभिक पद हजार वर्ष के पुर्व की घटना का वर्णन करते हैं आईए हम पढ़ें प्रकाशित वाकिय की पुस्तक बीस अध्याय उसके एक से तीन पद यहाँ पर इस प्रकाश से लिखा हुआ है फिर मैंने एक स्वर्ग धूत को स्वर्ग से उतरते देखा जिसके हाथ में अताह कुंड की कुंजी और एक बड़ी जंजीर थी उसने उस अजगर अर्थात पूराने साप को जो इबलिस और शैतान है पकड़ के हजार वर्ष के लिए बान दिया और उसे अताह कुंड में डाल कर बंद कर दिया और उस पर मुहर लगा दी कि वह हजार वर्ष के पूर्व होने तक जाती जाती के लोगों को फिर न भर्माए इसके बाद अवश्य है कि वह थोड़ी देर के लिए फिर खोला जाए मेरे मित्रों यहां आप देखेंगे कि पद एक से तीन में हजार वर्ष का उलेक दो बार आया है अध्याय बीस में छा बार इसका उलेक किया गया है यह सच है कि हजार वर्ष का उलेक केवल अध्याय बीस में ही है परन्तु परमिश्वर चा बार इसका उलेक करता है परमिश्वर को कोई बात कितनी बार कहनी होती है जो भी हो वह सच हो वह उन अन्य बातों की तुलना में जिन्हें मनुश्य एक या दो बार ही धर्मशास्त्र में देखकर महत्पुन कहकर बल देता है उससे तु कहीं अधिक परमिश्वर एक हजार वर्ष का उलेक यहां करता है हजार वर्षों का उलेक चा बार किया गया है और इस बार यह समय शैतान के संदर्ब में है कुछ टीकाकार इस घटना को हजार वर्षय प्रभूराज से अलग करके यहां के प्रकोप के दिन के अंत से जोडते हैं इस विचार के कारण प्रिथ्विपर से शैतान के हटाये जाने के कारण उत्पन हुए उस विभाजन को भी गंभीरता में कम लाते हैं कहने का अर्थ यह है कि इस विभाजन के कारण उस गंभीरता में दबाव कम आता है उसका बंदी बनाया जाना किसका शैतान का और प्रिथ्वि से हटाया जाना परिस्तिती को अंधकार से ज्योती में बदल देता है वह इस युक का इश्वर है और वह आकाश के शक्तियों का शासक है तथा इस संसार पर उसका प्रभाव और अधिकार असिमित है जिसे कोई कम्प्यूटर भी नहीं आग सकता है उसका हटाया जाना प्रभुराज का मार्ग तयार करता है क्योंकि उसके स्वच्छंद गूमने से प्रिथी पर प्रभुराज अस्थापित नहीं हो सकता है अतर हम देख सकते हैं कि शैतान का प्रभुराज से संबंध इस प्रकार है कि उसे प्रभुराज के आग्मन से पूर्व पृत्वी पर से हटाया जाना अति आवश्यक है मनिश्य प्रित्य पर शांतिय स्थापित करने की बात करता है समरिधी लाने आदी की बात करता है और अनेक विश्यों की चर्चा भी करता है परन्तु यह सांसारी की विवस्ता अंत्ता ख्रिस्त विरोधी में जाकर समाप्त होगी परन्तो वह भी शान्ति और सम्रिधी नहीं लाएगा जबकि कुछ समय के लिए ऐसा प्रतेत होगा कि वह शान्ति और सम्रिधी का राजकुमार है परन्तो इस प्रिथी पर शैतान के रहते आदर्श लोग के स्थापना नहीं हो सकती है उसके स्वतन्त रहते हुए आप आदर्श राज्य नहीं देख सकते हैं इसलिए लिखा है फिर मैंने एक स्वर्धूत को स्वर्ग से उतरते देखा कहता है आगे उसे पकड के हजार वर्ष के लिए बान दिया शैतान का सामर्थ कम हो जाएगा क्योंकि एक साधारन स्वर्धूत ही उसे बान्द कर बंदी बना लेगा आप देख सकते हैं यहोदा की पत्री एक के नौपद में प्रकाशित वाक्य बारा ध्या उसके साथ से नौपद में यहां लिखा है अताह कुंड इससे अधुलोग कहें तो अधिक उचित होगा यह पद दस में व्यक्त आग की जील नहीं है तब आगे देखते हैं इसके बाद अवश्य है कि वा थोड़ी देर के लिए फिर खोला जाए धर्म शास्त्र का यह अंस समझ से परे है एक बार परमिश्य ने उसे बंदी बना दिया तो फिर उसे मुक्त करने की क्या आवश्यक्ता है इस प्रश्न के लिए डाक्टर लुईस स्पेरी शाफर का उत्तर अती महत्पुन है यदि आप मुझे पहले यह बताएं कि परमिश्य ने उसे मुक्त क्यों किया तो फिर मैं बताऊंगा कि परमिश्य ने उसे क्यों मुक्त किया उसकी मुक्ती में परमिश्य का एक महान उद्देश्य है बुराई की एक बड़ी समस्या यही है परमेश्वर उसे होने क्यों देता है मेरा मानना तो यह है कि परमेश्वर एक महान योजना को पूरा कर रहा है जो परमेश्वर का एक भेद है जिसका खुलना अभी बाकी है एक दिन यह भेद प्रगट होगा वह हमें केवल विश्वास में जीने के लिए कहता है हमें परमेश्वन में भरुसा रखना है और जान लेना है कि वह जो भी करता है सही करता है एक बार जब मैं छोटा था तब अपने पिता के साथ जा रहा था कि बड़ी आंधी उठी और मैं बहुत डर गया पानी भी बरस रहा था और हम बहुत गीले हो गये थे मुझे आज भी याद है कि मेरे पिता ने अपनी बाहें मेरे कंधे पर रखी और कहा पुत्र मुझ पर भरोसा रख और मैं उससे लिपट गया इस प्रकार हम आंधी का सामना करते हुए पार लगे मेरे पिता जी जो मुझसे प्यार करते हैं, मेरी चिंता करते हैं, उसी प्रकार परमिश्वर हमारे भी चिंता करता है, और हमारी रक्षा भी करता है, हमें संभालता भी है मेरे प्रियों, जीवन के आंधियों में हम अपने पिता के साथ पार हो सकते हैं काश, मैं आपको जीवन के समस्याओं का समाधान सुझा पाता परन्तु नहीं, मैं अज समर्थ हूँ अता हम अपने प्रभु परमिश्वर में भरोसा रखें संसार में नहीं, क्योंकि वही हमारा उधार करता है एक बार मैंने बुराई की समस्या पर एक पुस्तक पढ़ी परन्तु उस पुस्तक को पढ़ लेने के बाद भी बुराई की समस्या थी लेखा के पास इसका समाधान नहीं था उसने दो सव प्रिष्टों में वही कहा जो मैं एक वाक्य में कह सकता हूं मेरे पास बुराई की समस्या का समाधान नहीं है परन्तु मेरे मित्रों विश्वास का जीवन जीने पर एक दिन हमें इसका समाधान मिल जाएगा परमिश्वा ने शैतान को एक हजार वर्ष के लिए बंदी बनाया कि उसके बिना एक हजार वर्ष को प्रभु राज्य आए लोग देखें और जाने महकलेश के भक्त जन प्रभुईश्व के साथ एक हजार वर्ष राज्य करते हैं हम प्रकाशित वाक्य के पुस्तक बीस अध्याय उसके चार से छे पद में आगे पड़ते हैं लिखा है फिर मैंने सिहासन देखे और उन पर लोग बैट गए और उनको न्याय करने का अधिकार दिया गया मैंने उनकी आत्मा को भी देखा जिनके सिर इश्व की गवाहिद देने और परमेश्वर के वचन के कारण काटे गए थे और जिन्होंने ना उस पशुकी और ना उसकी मूर्ति की पूजा की थी और ना उसकी चाप अपने माथे और हाथों पली थी वे जीवित होकर मसी के साथ हजार वश तक राज्य करते रहें। धन्य और पोईत्र वह है, जो इस पहले पुन्रुथान का भागी है, ऐसों पर दूसरी मृत्यु का कुछ भी अधिकार नहीं, पर वे परमेश्वर और मसी के याजक होंगे और उसके साथ हजार वश तक राज्य करेंगे। महा कलेश में अनेक जन प्रवीश्य के लिए अपनी जान गवाएंगे, अर्थात शहिद होंगे, परन्तु वे फिर जी उठेंगे और प्रवीश्य के साथ एक हजार वर्ष राज करेंगे। महा कलेश के भक्त जन साढ़े तीन वर्ष कुछ ले जाएंगे कि एक हजार वर्ष का लाब उठाएं। मैं तो कहूंगा कि उनका यह सौदा बहुत अच्छा है। वे साढ़े तीन वर्ष अतिकष्ट कारी होंगे, परन्तु हजार वर्ष अति उत्तम समय होगा। मेरे प्रियों कलपना कीजिए, प्रविश्व के साथ प्रित्वी पर एक हजार वर्ष आप राज्य कर रहे हैं। आपको कैसे लगेगा। यह भवश्यद्वानी धर्म शास्त्र की अन्य किसी भी भवश्यद्वानी के समान है। दूसरा पत्रस की पत्री एक अध्या के बीस पद में लिखा है, पर पहले यह जान लो कि पोईत्र शास्त्र की कोई भी भवश्यद्वानी किसी के अपने ही विचार धारा के आधार अर्थात, आप धर्मशास्त्र से किसी एक पद को लेकर उस पर सिधान्त स्थापित नहीं कर सकते हैं। आपको धर्मशास्त्र के अन्य संदर्भों से उसे जोड़ना अति आवश्यक है। अता ये पद वास्त्विक तथ्यों का सम्मानित उलेक माना जाए। तो यह तरक संमत होता है और भवशद्वानी की संपुन योजना के साथ संयोजित होता है जिसे हम देखते आ रहे हैं। इसे आकर्शक चिन्न एवं प्रतीक मानना इसे निरर्थक बना देता है। इसे शब्द जाल में बुनने का अर्थ है इसे वास्त्विक अर्थ से वियुक्त कर देना, दूर कर देना और धर्मशास्त्र के व्याख्या को व्यार्थ कर देना। मेरे मित्रों, सिहासन वास्त्विक है, शहिद वास्त्विक है, प्रभईशु वास्त्विक है, परमिश्वर का वचन वास्त्विक है, पशु वास्त्विक है, मूर्ती वास्त्विक है, पशु का चिन भी वास्त्विक है, माथे और हाथ वास्त्विक है, और हजार वर्ष भी वास्त्विक समय है, कुछ वास्त्विक है, हजार वर्ष का अर्थ हजार वर्ष है, यदि परमेश्वर का इसे अभिपराय अनंतकाल होता, तो वह इसे स्पष्ट करता, क्या परमेश्वर अपना अर्थ स्पष्ट करने योग्य नहीं है, निश्य ही वह योग्य है और जब व तो उसके कहने का अर्थ भी 1000 वर्ष ही है क्योंकि वह हमारे लिए है। काम में लेता है। तब हम पढ़ते हैं। फिर मैंने सिहासन देखे और उन पर लोग बैठ गए। यह सपष्ट कथन नहीं है। यह लोग कौन हैं। मेरे विचार में यह लोग प्रतम पुन्रुथान के हर एक युक के उधार प्राप्त मनश्य हैं। जो उसके साथ बैठ गए पहला पुन्रुथान प्रवईश्य के पुन्रुथान के साथ था। तदुपरांथ उननिस वर्षों के बाद से अधिक समय कलिस्या के उठाये जाने के समय सोय हुए विश्वासियों का पुन्रुथान जो महाकलेश से पूर्व की घटना है। हम उसे पाते हैं। प्रकाश पुन्रुथान के स्रधालुओं का संहार तथा पुराने नियम के भक्त जनों का पुन्रुथान होता है। आप देखिए दानिल नभी की पुस्तक बारा अध्या उसके एक और दो पद में। पुन्रुथान का पहला फल प्रवईश्य अग्रगामी है। मेरे प्रियों संसा का अन्त हो जाएगा और प्रभईश्व आएगा मृतक जी उठेंगे प्रभईश्व अच्छे मनिश्यों को एक ओर रखेगा तथा बुरों को दूसरी ओर दुष्टों को दूसरी ओर इस प्रकार अन्तकाल का आरंभ होगा ऐसा मानना आप परिपक्व विचार है मेरे मित्रो परमेश्वर एक निश्वित योजना पर चल रहा है जैसा उसने सदेव किया है और वह बुद्धिमानी के कदम उठा रहा है महा कलेश्व और पुराने नियम के भक्त जन निश्वर ही प्रभीश्व के साथ इस प्रिथि पर राज करेंगे और मेरे विचार में दावत प्रभीश्व का सहायक शासक होगा कलीश्या तो मसी की दुलहन है वह नए यरुश्यले में वास करेंगी जहां से वह परमेश्व की स्रिष्टी के एक विशाल भाग पर राज करेंगी प्रभीश्व इस नए यरुश्यलेम और प्रिथि पर स्थित यरुश्यलेम के मध्य आना जाना करता रहेगा और मेरे विचार में तो कलीश्या भी अपने इस स्वारगीक घर और प्रिथ्वी के बीच आना जाना करती रहेगी इस्राइल और अने जातियों में जो मरे नहीं वे अपनी पार्थियों देह में ही प्रभु के राज्य में प्रवेश्य करेंगे ये लोग और प्रभु राज में जन्म लेने वाले इस समय पर खे जाएंगे जिस प्रकार प्रभीश्यों अपनी महिमामय देह में अपने शिश्यों और अन्यायों में उठता बैठता था उसी प्रकार कलिस्या भी अपनी महिमामय देह में इस प्रिथी पर उपस्तित पार्थियों मनिश्यों के साथ उठेगी और बैठेगी वह अंतरिक्ष में यात्रा करने में सक्षम होगी यह मेरी प्रत्थम अंतरिक्ष यात्रा होगी जी हाँ, उस समय गृत्वा कार्षन शक्ति का बल मुक्त हो जाएगा और हम यहाँ वहाँ जा सकेंगे और यह शक्ति मुझ पर काम नहीं करेगा मेरे मित्रों हम पढ़ते हैं, लिखा है वे परमेश्वर और मसी के याजक होंगे, यह संपुन इसराइल के विशय में है, परमेश्वर का तो मूल उद्देश यही था कि वे उसके याजक हों, जैसा कि निर्गमन के पुस्तक 19 सध्याय उसके 6 पद में लिखा है, और तुम मे द्रिष्टी में याजकों का राज्य और पवित्र जाती ठहरोगे, जो बातें तुझे इसराइलियों से कहनी है, वे यही हैं, अबराहाम अपने परिवार में याजक था, लेवी वन्स याजक था, जिसमें हारुन का परिवार महा याजक होता था, इस प्रिथी पर जब प पुन इसराइल जाती याजक होगी, मेरे प्रियों, धर्म शास्तर के इस अंस में अन्य किसी युक की अप्यक्षा प्रभुराज की भोशद वानी है, पूराने नियम के भोशद वक्ताओं का विशय ही वर मिश्वर का राज्य था, मैं नहीं जानता कि आप इसकी अन्य क्य व्याख्या करेंगे, आज हम छोटे भोशद वक्ताओं के बारे में बहुत कम सुनते हैं, उनकी शिक्षा के शेत्र में एक बड़ा रिक्ता स्थान है, वे सब हजार वर्ष्य प्रभुराज की बाट जोह रहे हैं, आगे हम देखेंगे एक हजार वर्ष के बाद शैतान की म दिया जाएगा, वह उन जातियों को जो प्रित्वी के चारों ओर होंगी, अर्थाद गोग और मगोग को जिनकी गिंती समुद्र के बालों के बराबर होगी, भर्मा कर लड़ाई के लिए इकठा करने को निकलेगा, वे सारे प्रित्वी पर फैल कर पोईत्र लोगों की चा समय की घटनाओ की चर्चा करती है, परंतु ये अंतिम अध्याय विशेश करके अंतिम घटनाओ पर बल देते हैं, यहां शैतान और मनिश्य का परमेश्वत से अंतिम विद्रो है, प्रभु राज आदर्श परिसित्यों में मनिश्य को परकने का समय होगा, जैसा कि इस अं से प्रगट होता है, उस समय जियों ही शैतान मुक्त किया जाएगा, तियों ही प्रभु इश्य के राज के अधिन आदर्श परिसित्यों में रहने वाले मनिश्य का एक बड़ा समुदाय उसकी और फिर जाएगा, अब यह समुदाय कहां से आया, यह एक अच्छा प्रश्न है, प्रभु राज में प्रवेश करने वालों की संख्या असंख्य होगी और उन से उत्पन संतान भी असंख्य होंगे, देखिए यशाय नभी की पुस्तक 11 अध्याय के 6 पद में और 65 अध्याय के 20 पद में, वह समय प्रित्वी पर जन संख्या विस्पोर्ट का समय होगा, उस समय रोग नहीं होंगे क्योंकि प्रित्वी पर से शाप हट जाएगा, प्रित्वी बहुत बड़ी संख्या में मनिश्यों के लिए भोजन उत्पन कर पाएगी, परन्तु सब कुछ बदल जाने के बाद भी मनिश्य का मन नहीं बदलेगा, इस कारण अनेक लोग परमेश से फिर कर शैतान की ओर हो जाएंगे, विश्वास तो नहीं होता, परन्तु आज की दशा ही आप देख लें, शैतान बड़ा अच्छा काम कर रहा है, लोगों को अपनी जाल में फसाता जा रहा है, प्रभुराज के बाद मनिश्य का यह विद्रोह प्रगट करता है, कि यर्मिया कहता है, सत्रा ध्याय के नौपद में, मन तो सवस्तों से अधिक धोखा देने वाला होता है, उसमें असाध्य रोग लगा है, उसका भेत कौन समझ सकता है, जी हाँ, आप और मैं नहीं जानते कि हम कैसे निसार हैं, हम अपने पुराने स्वभाव को परमेश्य के अधिन करने में असमर्थ हैं, रोमियो की पत्री आठ अध्या के सात्पद में पौलुस कहता है, क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो परमेश्य से बैर रखना है, क्योंकि ना तो परमेश्य के वेवस्था के अधिन है और ना हो सकता है, ये लोग एक हजार वश्त तो परमेश्य के राज से उब जाएंगे, क्योंकि वह निरंकुष, शासक होगा, और मनिश्य को धार्मिक्ता के मार्क पर ही रहना होगा, वे इसे पसंद नहीं करेंगे, और औसर पाते ही विद्रोह कर देंगे, प्रित्वी की जातियां शैतान के जाल में फंस जाएंगी, और विद्रोह का शड्यंद्र रचेंगे, इसले लिखा है गोग और मागोग, अनेक बाइबल विद्यार थी, इसे यहचकेल नवी की पुस्तक 38 और 49 अध्याय का गोग मागोग समझ बैठते हैं, यह संभव नहीं है, क्योंकि यह विद्रोह समय, अस्थान और साभाग्यों में उसके तुल्य नहीं है, किवल नाम एक से हैं, यहचकेल नवी की पुस्तक 38 और 49 अध्याय में गोग और मागोग का उत्तर दिशात से आकर्मन करके, ख्रिस्ट विरोधी की शांती भंग करना है, जिसके कारण वह महाकलेश के मध्य हात उठा देगा, इस विधर्मी आकर्मन का प्रभाव मनिश्यों पर ऐसा होगा, कि एक हजार वर्ष के बात भी मनिश्य का अंतिम विद्रो उसी नाम से पुकारा जाएगा, और वह है गोग और मागोग, मेरे प्रियों, पहले महायुद का प्रभाव ऐसा था, कि जब दूसरी बार महायुद हुआ, तो उसे धित्य महायुद कहा गया, और अब मनिश्य को तीसरे महायुद की प्रतिक्षा है, मैं इसका व्यक्तिगत उधारन देता हूँ, एक परिवार में अनेक लोगों का नाम जौन था, अता जब किसी परिवार में एक बालक का नाम जौन रखा गया, तब उसकी माता ने उसे केवल जे पुकारा कि वहा अन्य सबसे अलग हो जाए। यहचकेल नभी की पुस्तक 38 और 49 अध्याय में गोग और मागोग का युध प्रताम युध है, और प्रकाशित वाक्य की पुस्तक 20 अध्याय के 8 पत का युध गोग और मागोग दितिय युध है। कि युध भी एक ही है। मेरे प्रियों, पद 9 में अन्तिम परमानु बम गिराया जाएगा। कहने का अर्थ है कि जिन प्राकृतिक शक्तियों द्वारा गोग मागोग प्रताम का नाश हुआ था, वही प्राकृतिक शक्तियां गोग मागोग दितिय को नश्ट करेंगी। परमिश्वर के विरुद यह अन्तिम विद्रोह वैसा ही निस्फल रहेगा, जैसा अदन की वाठिका का प्रतम विद्रोह था, यहां मनिश्य द्वारा परमिश्वर की आग्या नाम मानने का आरम नहीं है, प्रन्तु अंत दर्शाया गया है। यहां मनिश्य के विद्रोह का अन्तिम प्रयास होगा, अब बस केवल अन्तिम न्याय ही रहता है जिसे हम देखने पर हैं। मेरे मित्रों, यहां पर हम देख रहे हैं कि परमिश्वर का वच्चन हमें स्पष्ट काता है कि शैतान बांधा जाएगा और छोड़ा जाएगा और उस समय लोग उसकी और फिर जाएंगे। हम मनिश्यों के दशा को देख और समझ सकते हैं। परंतो देखें कि आप किसकी और हैं। आप अपने जीवन में विचार करें। कि अपने जीवन में विचार करें।